नमस्कार। हम सभी जानते हैं कि राष्ट्रीय हिंदी दिवस हर साल 14 सितंबर को मनाया जाता है। पर पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए साल 2006 से प्रतिवर्ष 10 जनवरी को हिंदी दिवस मनाने की घोषणा की थी। तब से हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाने की परंपरा चली आ रही है। भारत अनेकता में एकता वाला देश है। अपने विविध धर्म, संस्कृति, भाषाओं और परंपराओं के साथ भारत के लोग सद्भाव, एकता और सौहार्द के साथ रहते हैं। देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का मानना है कि हिंदी ने विश्व भर में भारत को एक विशिष्ट सम्मान दिलाया है। इसकी सरलता, सहजता और संवेदनशीलता हमेशा आकर्षित करती है। श्री मोदी जी ने लोगों से आग्रह किया है कि हिंदी भाषा को समृद्ध और सशक्त बनाने के लिए अपना योगदान देना चाहिए। भारत में बोली जाने वाली विभिन्न भाषाओं में हिंदी सबसे अधिक उपयोग की जाने वाली और बोली जाने वाली भाषा है। वर्तमान समय में हिंदी भाषा पूरे विश्व में तीसरी सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा है। काका कालेलकर जैसे लोगों ने हिंदी को भारत की आधिकारिक भाषा बनाए जाने के पक्ष में खड़ी पैरवी की थी। हिंदी सबसे पुरानी भाषाओं में से एक है। मूल रूप से संस्कृत भाषा से संबंधित है। आप सभी यह कहना चाहूँगा कि हमें अपनी राजभाषा हिंदी को सर्वोच्च सम्मान देना होगा और हिंदी भाषा को नहीं भूलना होगा। हमारी भाषा ही हमारे विचारों को व्यक्त करने का जरिया है। अतः इसी के साथ मैं अपने शब्दों को यह विराम देना चाहूँगा। धन्यवाद।